जी अस्सलाम वालेकुम। कैप सेवन आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। आज लेक्चर 87 और आज के लेक्चर में हम पढ़ने जा रहे हैं वाइंडिंग अप में। एक तो कल के लेक्चर में जो कंसेप्ट पढ़ा था उससे रिलेटेड क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन है छोटा सा। फिर इसके बाद हम फर्दर जो कंसेप्ट स्टडी करने जा रहे हैं, एक रिपोर्ट बाय ऑफिशियल लिक्विडेटर। कल हमने स्टडी किया था statement of affairs to official liquidator, आज हम स्टडी कर रहे हैं रिपोर्ट बाय ऑफिशियल लिक्विडेटर। और मैंने कल ही कंसेप्ट बिल्ड कर दिया था कि रिपोर्ट बाय ऑफिशियल लिक्विडेटर में अक्सर कंटेंट्स वही हैं जो statement of affairs to official liquidator में, सिर्फ उन्हीं को रिफाइन करके, उन्हीं को वेरीफाई करके लिक्विडेटर वो रिपोर्ट फाइनल करता है और कोर्ट को सबमिट करवा देता है, और जिसको मज़ीद करवानी हो जैसे रजिस्ट्रार को भी। तो मैंने आपको असाइनमेंट दी थी, रीडिंग असाइनमेंट, कि आपने statement of affairs to official liquidator और रिपोर्ट बाय ऑफिशियल लिक्विडेटर के दोनों के कंटेंट्स को पढ़ना है और देखना है कि इन दोनों में फ़र्क क्या है। पढ़ के आए हैं? कितने स्टूडेंट्स पढ़ के आए हैं ये दोनों के कंटेंट्स? ये ले। और कितने स्टूडेंट्स हैं जो एक कम अज़ कम कंटेंट पढ़ के आए हैं statement of affairs to official liquidator? चले शुक्र है एक तो पढ़ा है ना, ये, ये, ये भी बड़ी, ये भी बड़ी बात है, ये आपने ये कर लिया, ये भी बड़ी बात है।
सर दोनों पढ़े हैं।
दोनों पढ़े हैं, शाबाश शाबाश। तो आज हम रिपोर्ट बाय ऑफिशियल लिक्विडेटर के बारे में स्टडी करेंगे। ऑफिशियल लिक्विडेटर रिपोर्ट कब किसको जमा करवानी है और इसमें क्या चीज़ें लिखी होंगी। फिर इसके साथ ही जैसे ही रिपोर्ट कोर्ट को जमा होगी, इसके साथ ही हमारा वो ये जो वाइंडिंग अप बाय कोर्ट है इसका कंसेप्ट ख़त्म। फिर इसके बाद हमने other modes of winding up study करने हैं। Other modes of winding up कौन से हैं? अदर टोटल तीन मोड्स ऑफ वाइंडिंग अप बताए थे ना, voluntary winding up by court, फिर उसके बाद winding up subject to supervision of court, और voluntary winding up. Winding up by court में सारे फैसले कोर्ट करता है, वॉलंटरी वाइंडिंग अप में सारे फैसले कंपनी उसके मेंबर्स क्रेडिटर्स वगैरह मिलकर करेंगे। और winding up subject to supervision of court में 50-50 नहीं, काम सारे कंपनी ही करेगी, डायरेक्टर्स वगैरह, कोर्ट सुपरवाइज करे, लेकिन कोर्ट के पास वो सारी पावर्स होंगी जो वाइंडिंग अप बाय कोर्ट में होती है। यानी अगर सुपरविजन में कोर्ट को लगे ना लिक्विडेटर सही नहीं पॉइंट किया, तो वो उसको रिप्लेस करके अपना ऑफिशियल लिक्विडेटर भी पॉइंट कर सकता है, subject to supervision of court. और फिर हम स्टडी करेंगे conversion of mode of winding up, कि एक मोड ऑफ वाइंडिंग अप दूसरे मोड में कन्वर्ट हो सकता है।
क्या voluntary winding up subject to supervision में कन्वर्ट हो सकती है? Subject to supervision winding up में कोर्ट में कन्वर्ट हो सकती है? भाई अगर एक वाइंडिंग अप चल रही है वो सही तरीके से नहीं हो रही तो उसे अपग्रेड करके किसी दूसरे मोड में कन्वर्ट कर सकते हैं? कर सकते हैं? यस, कर सकते हैं। अपग्रेड कर सकते हैं, डाउनग्रेड नहीं कर सकते। यानी ये नहीं है कि जो वाइंडिंग अप बाय कोर्ट होगी उसको आपने वॉलंटरी वाइंडिंग अप में ऐसा नहीं चलेगा। हाँ, वॉलंटरी वाइंडिंग अप को एप्लीकेशन दे कोर्ट को वो कर सकते हैं। तो ये conversion of modes of winding up की बात करते हैं। तो आज हमने चार छोटी छोटी चीज़ें पढ़नी हैं, इसके साथ हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन एमसीक्यूज अभी रह जाएंगे, आज की असाइनमेंट रह जाएगी, वो जाहिर है फिर नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करनी है। और फिर नेक्स्ट लेक्चर से ही आपकी रिवीजन भी, यानी आज आपको जो होम असाइनमेंट दी गई है उसमें रिवीजन प्लान शामिल है। रिवीजन प्लान पूरे महीने का नहीं, वो तो आपको जब घर भेजने लगेंगे तब देंगे। रिवीजन प्लान ये कि अब हमने आज से ही, आज घर जाएंगे आप तो आप रिवीजन शुरू हो जाएगी। रिवीजन फिर अगला एक हफ्ता पहली रिवीजन चलेगी, फिर उसके बाद दूसरी रिवीजन चलेगी। पहली रिवीजन एमसीक्यूज के थ्रू होगी, दूसरी रिवीजन किसके थ्रू होगी? पास पेपर्स के थ्रू। लेकिन पास पेपर तो पूरे सेशन में करते आए हैं हम, लेकिन दो नहीं नहीं एक ही सीटिंग में सारे चैप्टर्स ये नहीं किया, ये मल्टी प्रोसेसिंग भी तो करवानी है आपको, ठीक है। वो स्टूडेंट कहते हैं ना सर वीकली टेस्ट में हम पास होते जाते हैं लेकिन आई कैप के टेस्ट पे, पेपर में पास नहीं हो पाते, इसकी वजह क्या है? क्या इसकी वजह यह है कि आपका जो क्राइटेरिया है, स्टैंडर्ड है टेस्ट सेट करने का, वो ठीक नहीं है? घटिया से टेस्ट हमें दे देते हैं, प्रैक्टिस करवा लेते हैं जिसमें हम आसानी से पास हो जाते हैं और आई कैप में जाते हैं तो उड़ जाते हैं। एक रीज़न ये भी है, <laughs> एक रीज़न और भी है। वो रीज़न क्या है? जो आपके वीकली टेस्ट होते हैं ना वो सिंगल चैप्टर में से होते हैं। आपका माइंड जो है ना मल्टी टॉपिक्स को हैंडल नहीं कर पा, कर, करने की प्रैक्टिस नहीं कर पाता, ठीक है। वो प्रैक्टिस होती है आपके असेसमेंट टेस्ट में one two, term test one two या मॉक में, जो कि आपने नहीं दिए होते, क्योंकि आप कहते हैं नहीं पूरी एक दफ़ा अच्छे तरीके से तैयारी कर लूँ फिर ये टेस्ट अटैम्प्ट करूंगा ताकि अच्छी परफॉर्मेंस हो, ना वो तैयारी होती ना टेस्ट देने की नौबत। लेकिन आई कैप का पेपर जो होता है उसमें पूरी बुक आपको एक सिटिंग में सारी बुक के कंसेप्ट रिवाइज करने होते हैं। तो जैसे आपका माइंड उसने पूरे सेशन में प्रैक्टिस की होती है ना, उसी तरीके से एग्जाम में भी चलता है। पूरे सेशन में जब कभी आप टेस्ट देने के लिए बैठे सिर्फ एक चैप्टर के बारे में सोचते थे और आपको हर क्वेश्चन में ये हिंट पता होता था कि किस चैप्टर का क्वेश्चन है। लेकिन जब पूरा पेपर सामने आता है ना, फिर आपको ये भी सोचना पड़ता है कि किस चैप्टर का, उसमें फिर डिफरेंट चैप्टर मिक्स हो रहे होते हैं, डिफरेंट चैप्टर्स मिक्स हो, वो प्रैक्टिस करवानी है आपको। तो past papers revision through past paper होता है पूरा का पूरा पास्ट पेपर डिस्कस, ठीक है। तो दो रिवीजन करवानी है अभी, आज ये नहीं समझ, आज घर जाके ये नहीं कहना सिलेबस खत्म तो क्लासेस खत्म, सिलेबस खत्म क्लासेस not खत्म, क्लासेस जारी, ठीक है। हाँ जी, तो जी
आज सिलेबस ख़त्म हो रहा है।
आज सिलेबस खत्म हो रहा है।
तो सर वो चाय वगैरह।
चाय तो आ गई है लेकिन
दे दिया सर, दे दिया ना ऑर्डर।
अच्छा, चाय जितनी देर में आनी होगी क्लास का टाइम निकल जाना है।
सर जी आपने, सर जी मैंने आपको आते ही कहा था, आपको आपने कहा था, मैंने कहा हुआ है, आपने, मैंने आते ही आपको कहा गेट पे।
मैंने
सर बहुत टाइम है जी सर।
आज वो पक्का, आज 20 मिनट पे आप ये तो नहीं कहेंगे हमने दूसरी क्लास में जाना है, पक्की बात है।
ना ना जी सर।
बट ठीक है, फिर जहाँ के मेरा भाई टीए से कह दो, ये से कह दो चाय, साथ टीए को भी बुला लेना, साथ टीए कर लेते हैं साथ। तो अभी हम स्टडी करने लगे हैं। पहले पास्ट पेपर, ये जो असाइनमेंट दी थी, असाइनमेंट का क्वेश्चन, क्वेश्चन 9 कल हमने पढ़ा क्या था?
सर हमने report to official liquidator,
report official liquid, हाँ, statement of affairs to official report बताया दोनों में।
statement to, sorry statement.
प-, एग्जाम में स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बोलेगा आप रिपोर्ट पे पहुंच जाएंगे, रिपोर्ट बोलेगा स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स पे पहुंच जाएंगे। ऐसे नहीं करना। कल स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स पढ़ाया है, रिपोर्ट तो आज पढ़ाना है। कह रहा है उन 15 मार्च 2021 क्या हुआ था इस डेट को? कह रहा है court ordered winding up X Y Z limited and appointed Naveed as official liquidator. Winding up order pass कर दिया, ऑफिशियल लिक्विडेटर अपॉइंट हो गया। क्या प्रोविजनल मैनेजर का जिक्र आया कहीं पे? इस, इसमें रेलिवेंट डेट क्या होगी? रेलिवेंट डेट एक लफ्ज आया था ना वाइंडिंग अप में, रेलिवेंट डेट क्या है? आ-, अगर प्रोविजनल मैनेजर को अपॉइंट किया हो तो, तो date of appointment of provisional manager relevant date होगी, और अगर उसको अपॉइंट नहीं किया गया date of winding up order होगी रेलिवेंट डेट। रेलिवेंट डेट हमें चाहिए क्यों होती है? ताकि हम देख सके उससे एक हफ्ता पहले कौन कौन ऑफिसर था कंपनी में, डायरेक्टर था, चीफ एग्जीक्यूटिव, कंपनी सेक्रेटरी वगैरह, सीएफओ वगैरह, उससे भी हम इंक्वायरीज कर सकते हैं। लिक्विडेटर, लिक्विडेटर उससे भी इंक्वायरी कर सकता है जो पास में रहे हो। क्लियर? अब वो कह रहा है subject to direction of the court Naveed may require Hamid former CFO of XYZ limited who resigned 6 months before the date of winding order to prepare and submit a statement of affairs. Can official liquidator require Hamid to prepare statement? क्या हम इसे कह सकते हैं? हामिद तो जॉब छोड़ के चला गया 6 महीने पहले ही, एक साल तक भी अगर है तो कह सकते हैं, क्योंकि एक साल से कम अरसा हुआ है इसलिए रिक्वायर किया जा सकता है इसको।
सर लेकिन वो साल के अंदर अंदर।
यस, अगला पार्ट क्या है? कह रहा है if so what remuneration Hamid can receive, reasonable remuneration of preparing statements. Clear? छोटा सा क्वेश्चन क्लियर हो गया जी। पहला आज का हमारा मकसद पूरा हो गया, डिस्कशन ऑफ प्रैक्टिस क्वेश्चन। अब आते हैं रिपोर्ट बाय ऑफिशियल लिक्विडेटर की तरफ।
Report by official liquidator. When to submit report, report कब सबमिट करवानी है? जितना जल्दी हो सके, as soon as after receipt of statement of affairs, but within 60 days from winding up order, from receipt of statement नहीं, from winding up order। यानी लिक्विडेटर ने जो रिपोर्ट सबमिट करवानी है कोर्ट को, रजिस्ट्रार को, कब करवानी है? जितना जल्दी हो सके, लेकिन within 60 days of winding up. ये within 60 days of statement of affair वसूल करना नहीं है। स्टेटमेंट ऑफ अफेयर कितने दिनों में सबमिट करवानी होती है सीईओ, सीएफओ वगैरह ने?
पंद्रह दिन में। नहीं नहीं।
Within 15 days from, क्या ये पीरियड एक्सटेंड हो सकता है? दो सवाल, कितने अरसे तक? 45 days from winding up order. और कौन एक्सटेंड कर सकता है? प्रोविजनल मैनेजर, ऑफिशियल लिक्विडेटर और कोर्ट। शाबाश। तो ये 60 डेज, ठीक है। इसके लिए टाइम सब रिपोर्ट सबमिट कराने के लिए क्या टाइम है? Six, within 60 from winding up order. When to, whom to submit report? Court को, और साथ ही साथ एक सर्टिफाइड कॉपी रजिस्ट्रार को भी। इसमें भी वैसे एक्सटेंशन हो सकती है अगर कोर्ट को अप्लाई करें, ठीक है, इस, इस केस में भी एक्सटेंशन हो सकती है। What particulars of report shall contain? अब आपने मुझे बताना है कि क्या ये स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स वाला ही है या उससे कोई डिफरेंट चीज़ है, एक आधी शायद डिफरेंट है। Details of assets of the company including their location and current value signed by registered valuer, ये सेम है। हाँ, सिर्फ वैल्यूअर नहीं थी, हाँ लोकेशन वगैरह थी, एसेट्स की वैल्यू शायद नया कंसेप्ट है, वैल्यू उसमें नहीं था अफेयर्स में, तो वैल्यू को अंडरलाइन कर लें कि अब की बार एसेट्स की मार्केट वैल्यू भी हमारे पास आ गई है। फिर cash in hand, cash at bank and negotiable instruments, नहीं इसको अंडरलाइन कर लें, वै-, वैसे ये रूटीन ही है, बहरहाल कर लें। निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का एमसीक्यू में टेस्ट कर सकता है। Amount of authorised and paid up capital, ये न्यू है, इसको भी टिक कर लें। Existing and contingent liabilities including particulars of creditor showing separately secured debt, unsecured debt with particular of security given, ये पुराना ही है, ये पुराना ही है, तकरीबन पुराना ही है। इसमें भाई उधर ही क्रेडिटर था ना, और सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड की अलग अलग क्लासिफिकेशन क्यों बनाते हैं?
यस सर।
ताकि हमें पता चले हमने किस तरतीब से पैसे देने हैं। पहले किसको पैसे देते हैं? अनसिक्योर्ड को, अनसिक्योर्ड को, सिक्योर्ड को, शाबाश।
सिक्योर को सर।
सिक्योर्ड क्रेडिटर प्रायोरिटी पे होते हैं, वरना सिक्योर्ड रजिस्टर करने का फायदा। Receivable and amount likely to be realised along with name, address and occupation of debtors, ये भी पुराना ही है।
अमाउंट रिसीवेबल फ्रॉम कंट्रीब्यूटरी, ये नया लग रहा है, ऐसा ही है।
यस सर, ये नया है। Yes sir.
फिर details of subsisting contract, subsisting contracts क्या होते हैं? ऑन गोइंग, जो चल रहे हैं, क्योंकि जब क्या ऐसा पॉसिबल है जब वाइंडिंग अप ऑर्डर हो तो कुछ ना कुछ कॉन्ट्रैक्ट चल रहे हो। एक बड़ा मसला वाइंडिंग अप में ये होता है कि क्या वो जो कॉन्ट्रैक्ट इन प्रोसेस हैं उन्हें कंप्लीट किया जाए कि उन्हें यहीं पे ब्रीच करके डैमेज ख़त्म किया जाए। आपके ख्याल में क्या होना चाहिए? ये डिपेंड करता है, लिक्विड आगे चल के आप देखेंगे लिक्विडेटर साथ में एक सजेशन देता है कि क्या कंपनी को मज़ीद ये ऑन गोइंग कॉन्ट्रैक्ट्स हैं इनको चला के ख़त्म करना चाहिए या कि इनको भी कंपनी के साथ ये कॉन्ट्रैक्ट भी एज इट इज स्टेज पे ख़त्म कर दें। क्या कॉन्ट्रैक्ट को, ऑन गोइंग कॉन्ट्रैक्ट को कंप्लीट करना चाहिए कि नहीं, ये लिक्विडेटर सजेशन देगा। आगे चल के आप देखेंगे रिपोर्ट के नीचे वो हिसाब किताब लगाता है। अगर बेनिफिशियल हो कॉन्ट्रैक्ट को कंप्लीट करना तो वो क्या सजेशन देगा कि मजीद को चलाएं थोड़ा देर कंपनी को और ये कॉन्ट्रैक्ट खत्म, क्योंकि इनसे कुछ ना कुछ प्रॉफिट आएगा। और अगर मजीद चलना नुकसानदेह हो वो कहेगा इसको ख़त्म करते। तो इसीलिए subsisting contracts, joint venture, collaboration वगैरह, यानी जो ऑन गोइंग कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उनकी लिस्ट साथ आएगी। ये नया कंसेप्ट है, इसको टिक कर लें। और ये नीचे एक और कंसेप्ट के साथ जुड़ा हुआ है जिसमें लिक्विडेटर, लिक्विडेटर सजेशन देता है कि क्या एज ऑन बेसिस पे, इमीडिएट बेसिस पे कंपनी वाइंड अप कर देनी चाहिए या कंटिन्यू करना चाहिए ताकि ऑन गोइंग कॉन्ट्रैक्ट्स कंप्लीट हो सके, क्योंकि उसमें प्रॉफिट आएगा। जो भी बेनिफिशियल है लिक्विडेटर के पॉइंट ऑफ व्यू से कोर्ट को बता देगा, आगे कोर्ट जो फैसला करे। Details of trademarks and intellectual properties of company, intangible assets, intangible assets थे जिसमें स्टेटमेंट में नहीं थे, ये नया कंसेप्ट है, इसको भी कर लें ठीक। Detail of legal cases filed by or against the company, ये शायद था, ये सूट्स वाला, उधर सूट्स, पेंडिंग सूट्स, हाँ जी। Detail of holding or subsidiary companies, ये नया कंसेप्ट है, इसको टिक करें। Any other information which court may direct or official liquidator may consider, और भी कोई बैलेंस जरूरी हो तो बता दें, ठीक है। जो भी जस्ट एंड इक्विटेबल आपको होता है, एंड पे कोई ना कोई लाने पॉइंट रखा होता है खाली खाना कि जो भी फिट करना होना इधर फिट कर देंगे, बाकी चीज। Any other information, official liquidator shall also report on manner in which company was formed or promoted and whether any fraud has been committed by person involved in formation, promotion or liquidator investigation करके ये भी बताएगा कंपनी इन हालात तक कैसे पहुंची, क्या इसका ये मतलब कि कंपनी को सही तरीके से मैनेज नहीं किया गया, ये रीजन बनी, कि किसी डायरेक्टर वगैरह ने बड़ा फ्रॉड किया है और ये कंपनी के खात्मे का बायस बनी। ये जो कंपनी को जवाल आया इसकी वजह क्या थी? देखिए ये तो ऊपर उसका वो क्रियाक्रम कर रहे हैं ना बाबा, ख़त्म, दफन, वाइंडिंग अप, टाटा कर रहे हैं उसको, लेकिन उसकी रीज़न क्या बनी ये भी लिक्विडेटर रिपोर्ट करेगा। मैन के कंपनी की जो प्रमोशन फॉर्मेशन हुई थी या कंपनी रिपोर्ट ऑन मैनर किस तरीका कार के मुताबिक चल रही थी, गुड मैनर में चल रही थी कि बैड मैनर में चल रही थी, कोई वजह भी तो सामने आए ना, ताकि अगर किसी डायरेक्टर फ्रॉड है तो उससे भी पैसे लिए जाए, वरना डायरेक्टर वगैरह रिस्पॉन्सिबल नहीं होते। लेकिन अगर कोई डायरेक्टर ने दो नंबरी करके फ्रॉड किया है, कंपनी इन हालात को पहुंची है, तो उससे प्ली बार्गेनिंग अगर हो सके तो कर लें उससे। Make report on viability of business or on steps which may maximise value of asset. ये वो बात है जो आपको बता रहा हूँ। वायबिलिटी ऑफ, क्या बिजनेस को आगे कंटिन्यू करना वायबल है कि नहीं, ठीक है। अगर तो एग्जिस्टिंग कॉन्ट्रैक्ट्स प्रॉफिटेबल है तो बिजनेस को कुछ अरसा मजीद कंटिन्यू किया जाता है। अगर subsisting contract, subsisting ongoing contract profitable नहीं है तो बिजनेस वायबल नहीं है, वो इधर ही बंद करते हैं। Make further report if directed by court. Court और जो कहेगा लिक्विडेटर बिल्कुल करेगा, लिक्विडेटर काम क्या उसका, और कोर्ट जो कहे वो मानना। कंटेंट्स क्लियर, खत्म। दो लर्निंग ऑब्जेक्टिव हमारे हो गए कंप्लीट। पहला कौन सा था? स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स, वो क्वेश्चन था उसका। अब ये कौन सा है? रिपोर्ट्स। पहला क्वेश्चन टारगेट था आज का, वो डिस्कस कर लिया। अब रिपोर्ट डिस्कस, अब क्या करना है? Other modes of winding up. क्या वाइंडिंग अप के मजीद कुछ मोड्स हैं? अभी हमने कौन सा मोड पढ़ा? वाइंडिंग अप बाय कोर्ट। क्या मजीद कोई मोड्स ऑफ वाइंडिंग अप है? यस है। वॉलंटरी वाइंडिंग अप और winding up subject to supervision of court. Voluntary winding up क्या कहता है? अच्छा, आप में से किसी ने कैफ फोर बिजनेस लॉ पढ़ा है?
यस सर, सबने पढ़ा।
पढ़ा है? उसमें अच्छा, वो पढ़ के आए हैं, बेहतरीन। उसमें पार्टनरशिप का टॉपिक होता था, वो भी पढ़ा है।
यस सर, अभी भी है।
उसमें पार्टनरशिप की टाइप्स होती थी, एक होती थी पर्टिकुलर पार्टनरशिप और एक कौन सी होती थी?
यस सर,
पार्टनरशिप एट विल। शाबाश।
पर्टिकुलर किसी चीज़ के लिए, किसी मखसूस चीज़ के लिए, मिसाल कोई फिल्म बनानी है उसके लिए।
पर्टिकुलर पार्टनरशिप कौन सी होती थी बता सकते? जो किसी स्पेसिफिक पीरियड या पर्पस के लिए हो, जैसे ही वो पीरियड या पर्पस कंप्लीट होता है ऐसा ही है। उसी तरह क्या कंपनी के आर्टिकल्स में ये लिखा जा सकता है कि कंपनी एक स्पेसिफिक पीरियड या पर्पस के लिए बनाई जाएगी? क्या लिखा जा सकता है कि नहीं? बिल्कुल लिखा जा सकता है। लेकिन कंसेप्ट इसमें क्या है, अगर वो पीरियड या पर्पस कंप्लीट हो जाए, क्या कंपनी ऑटोमेटिकली वाइंड अप हो जाएगी कि उसे वो चूँकि प्रोसेस ऑफ लॉ से क्रिएट हुई है तो उसके लिए भी प्रोसेस ऑफ लॉ चाहिए, उसके लिए भी प्रोसेस ऑफ लॉ चाहिए। ठीक है, तो ये है voluntary winding up. Voluntary winding up में क्या कह रहा है, वाइंडिंग अप किन सर्कमस्टेंसेस में वॉलंटरी वाइंडिंग अप हो सकती है? एक तो हमने पढ़ा था ना वाइंडिंग अप बाय कोर्ट किन सर्कमस्टेंसेस में हो सकती है, वो याद है क्या?
Yes.
वाइंडिंग अप बाय कोर्ट किन सर्कमस्टेंसेस में हो सकती है, भाई को याद है क्या? बताइए किन सर्कमस्टेंसेस में हो सकती है? नहीं याद भाई, वो डेट वाली बात, क्रेडिटर डेट वो एक लाख, अनलॉफुल बिजनेस वगैरह याद है वो एग्जांपल्स? नहीं, रहने दे, रहने दे। अब, अब हम उसी तरह जिस तरह वो केस पढ़ा था वाइंडिंग अप बाय कोर्ट कैसे हो सकती है, आज हम पढ़ रहे हैं वॉलंटरी वाइंडिंग अप कैसे हो सकती है। गौर से सुन लें, कह रहा है if articles fix duration and period is expired और article state event for dissolution of company and that event occurs, यानी अगर किसी पर्पस पीरियड के लिए आई है, पीरियड पूरा हो गया, किसी पर्पस या इवेंट के लिए बनी थी, वो इवेंट या पर्पस अकर हो गया, कोई डैम वगैरह बनाना था बन गया, दो साल के लिए कंपनी बनानी थी, दो साल गुजर गए, तो आप सिंपल ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास करके वाइंडिंग अप कर सकते हैं, वॉलंटरी वाइंडिंग अप, क्योंकि इसका मकसद तो पूरा हो ही गया। लेकिन अगर वो थी पार्टनरशिप एट विल की तरह, अगर तो वो पर्टिकुलर पार्टनरशिप की तरह थी कंपनी, तो सिंपल रेजोल्यूशन से वाइंडिंग अप हो जाएगी उसकी। लेकिन अगर वो पार्टनरशिप एट विल की तरह थी, यानी उसमें कोई स्पेसिफिक इवेंट या पीरियड मेंशन नहीं किया गया था, आप फिर भी winding up by voluntary winding up कर सकते हैं। लेकिन अब की बार कैसे करेंगे? स्पेशल रेजोल्यूशन से। ये बात नहीं ना समझ आई पक्का? तो मुझे बताइए, जो वाइंडिंग अप बाय कोर्ट करने हैं उसके लिए कौन सी रेजोल्यूशन चाहिए? वो कोई भी नहीं चाहिए। सुभान अल्लाह, क्या मेंबर्स खुद रेजोल्यूशन पास करके वाइंडिंग अप बाय कोर्ट कर सकते हैं? यस कर सकते हैं। कौन सी रेजोल्यूशन चाहिए? और स्पेशल रेजोल्यूशन चाहिए। कौन सी रेजोल्यूशन चाहिए? स्पेशल वाली। ये रेजोल्यूशन है, चाहे नहीं है। स्पेशल वाली नहीं, स्पेशल वाली रेजोल्यूशन नहीं होती, स्पेशल रेजोल्यूशन होती है। स्पेशल रेजोल्यूशन चाहिए।
ठीक है जी। कमेंसमेंट कब होगी? देखिए जो, जो वाइंडिंग अप बाय कोर्ट थी उसकी कमेंसमेंट कब होती थी? जैसे ही ऑर्डर नहीं, खुदा का खौफ करें, ये पढ़ क्या है, पिटीशन फाइल करते थे, क्वेश्चन किया था हमने ये।
जैसे ही पिटीशन फाइल हुई सर।
जैसे कोर्ट को पिटीशन फाइल की जाती है, commencement of winding up by court उस दिन से स्टार्ट हो जाती है। वॉलंटरी वाइंडिंग अप कब से स्टार्ट होगी? जिस दिन रेजोल्यूशन पास होगी, जिस दिन वॉलंटरी वाइंडिंग अप के लिए ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन चाहिए कि अगर गलत इसने बताया ना क्लास में किसी को चाय नहीं मिलने।
रेजोल्यूशन पास हो गया।
यस सर।
वॉलंटरी वाइंडिंग अप के लिए कौन सी रेजोल्यूशन चाहिए?
सर पहले तो डिपेंड करता है, ठीक है।
डिपेंड करता है,
यस सर। सर पहले तो अगर अगर सर अगर आर्टिकल अगर फिक्स कर दें मतलब या रिस्ट्रिक्ट कर
किस पे डिपेंड कर। अगर आर्टिकल्स में कोई टाइम या इवेंट फिक्स कर दिया जाए और वो टाइम या इवेंट हो चुका है तो फिर सिंपल रेजोल्यूशन के जरिए से, और अगर अदरवाइज ऐसा नहीं है तो फिर स्पेशल रेजोल्यूशन के।
टाइप या इवेंट लिखा है तो फिर हो चुका है तो सिंपल रेजोल्यूशन पास और अदरवाइज सर अगर ड्यूरेशन कोई भी नहीं है तो फिर स्पेशल resolution.
शाबाश। अच्छा मुझे बताइए, क्या आर्टिकल में फिक्स किया था तीन साल के लिए कंपनी बनानी है, डेढ़ साल के बाद कंपनी वाइंड अप करना चाहते हैं, कौन सी रेजोल्यूशन?
Yes sir. Special resolution क्योंकि स्पेशल
स्पेशल वाले। क्यों? वो आर्टिकल में लिखा तो हुआ है लेकिन वो पूरा नहीं हुआ।
टाइम अभी पूरा नहीं हुआ।
शाबाश। जब कंपनी अपनी कुदरती मौत मरे तो उसके लिए ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन है, और जब उसको हाँ हाँ जहर देना हो तो उसके लिए स्पेशल रेजोल्यूशन है। भाई ठीक, clear? Involuntary winding up liquidator कौन बाइंड करता है? कंपनी करेगी। उसके लिए लफ्ज लिक्विडेटर होता है, नॉर्मली ऑफिशियल लिक्विडेटर नहीं होता, हालांकि काम उसके भी वही होते हैं। Job winding up subject to supervision of court, ये कब होगी?
स्पेशल रेजोल्यूशन
ये अब देखें तीन मोड थे, हर मोड में आपको क्लियर होना चाहिए इसके सर्कमस्टांसेस क्या हैं।
वॉलंटरी में करवाना।
सबसे ज़्यादा अहम सर्कमस्टांसेस हैं वाइंडिंग अप बाय कोर्ट की, फिर winding up voluntary winding up की, और अब है सब्जेक्ट टू सुपरविजन। ये वाइंडिंग अप कब होगी? कह रहे हैं if company has passed a resolution for, अच्छा रेजोल्यूशन के साथ लिखा नहीं हुआ कौन सी, तो कोई भी चलेगी।
Yes sir.
जिस, जिस रेजोल्यूशन के साथ ना लिखा हो ऑर्डिनरी के स्पेशल, उसका मतलब क्या होता है? कोई भी चलेगी। If company has passed a resolution for voluntary winding up, court on its own or on application of entitled person, क्या entitled person की एप्लीकेशन पे कोर्ट खुद से या entitled person की एप्लीकेशन पे ऑर्डर कर सकती है कि winding up under supervision of court होगी, यानी कि कोर्ट को खुद लगे कि वाइंडिंग अप का काम सही नहीं हो रहा।
या कोर्ट अप्लाई कर दे इंटाइटल, इंटाइटल पर्सन कौन है वो उसने यहाँ पे मेंशन नहीं किया, लेकिन इसका मतलब है लॉ ने कोई ना कोई लिस्ट दी होगी, तो वो कोर्ट के पास आ जाए, कोई क्रेडिटर है, कोई मेंबर है, कोई डायरेक्ट कि सर ये वाइंडिंग अप सही नहीं हो रही, तो कोर्ट क्या कहेगा? कोई कहेगा अच्छा मैं निगरानी करता हूँ, सुपरविजन।
सर ये टाइटल पर्सन वही नहीं होंगे जो
ये इंटाइटल्ड पर्सन सेम जो पहले पढ़े वो भी हो सकते हैं, उनके अलावा कोई और भी हो सकते हैं। तो winding up subject to supervision of court कैसे होगी? क्या वॉलंटरी वाइंडिंग अप की रेजोल्यूशन पास हो जाए, वॉलंटरी वाइंडिंग अप की रेजोल्यूशन पास हो जाए और उसके बाद कोर्ट खुद से या इंटाइटल्ड पर्सन अप्लाई करे तो उसे कन्वर्ट करके क्या हो जाएगी वो
एप्लीकेशन ऑफ
subject
subject to supervision. Clear? इसमें कोर्ट नजर रखेगा, कोई गड़बड़ हुई तो फिर इंटरफेयर करेगा, वरना वाइंडिंग अप चलने देगा। Court shall have same power, same jurisdiction over legal proceeding as under winding up by court. Court की वही पावर्स होंगी जो वाइंडिंग अप बाय कोर्ट में होती है। सुपरविजन में भी वही पावर्स होंगी जो कि
Winding up by court में।
वाइंडिंग अप बाय कोर्ट में है। यानी फॉर एग्जांपल सबसे बड़ी पावर कौन सी होती है वाइंडिंग अप बाय कोर्ट में? पावर टू रिप्लेस। क्या और भी कोई पावर्स होती हैं कोर्ट के पास? सर कौन सी पावर होती हैं वाइंडिंग अप बाय कोर्ट में? कोर्ट के पास ऑफिशियल लिक्विडेटर को अपॉइंट करने के अलावा और कौन सी पावर्स होती हैं? स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स को एक्सटेंड करने की पावर, प्रोविजनल मैनेजर अपॉइंट करने की पावर, प्रोविजनल मैनेजर की अथॉरिटीज को रिस्ट्रिक्ट करने की पावर्स, ठीक है। और कोई और भी, अ, रिपोर्ट सबमिट करवाने का ऑर्डर दे सकती है कोर्ट। ये मुख्तलिफ जगह पे पॉइंट लिखे हैं, हमने स्पेसिफिकली कोर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़े, लेकिन जब इस तरह का क्वेश्चन पूछ ले लिखने पड़ते हैं। जैसे हमने डायरेक्टर्स रिपोर्ट के एलिमेंट्स तो पढ़े हैं, लेकिन आपको याद है एक क्वेश्चन में उसने पूछ लिया था कि डायरेक्टर रिपोर्ट में कौन से एलिमेंट्स हैं जो शेयर कैपिटल से रिलेट करते हैं, तो हमें एक एक को सामने रख के देखना पड़ा था ये शेयर कैपिटल से रिलेट करता है कि नहीं करता। तो रिसीट पेमेंट तो हमने कर लिया था, वो अंडर राइटिंग एग्रीमेंट भूल गए थे, वो भी शेयर कैपिटल से रिलेट करता था, नहीं? तो voluntary winding up clear, winding up subject to supervision of court clear. तो क्या voluntary winding up subject to supervision में कन्वर्ट हो सकती है? कैसे?
कोर्ट चाहे तो
कोर्ट ओन इट्स ओन और on application by entitled person.
on application of entitled
Ji,
voluntary winding up में ड्यूरेशन जो है वो फिक्स ही हो
वॉलंटरी वाइंडिंग अप में ड्यूरेशन फिक्स की गई है,
और इवेंट अकर नहीं हुआ हुआ हो ड्यूरेशन में तो एक्सटेंशन
नहीं, ड्यूरेशन भी है और इवेंट भी है। अब ये करके सिर्फ ड्यूरेशन फिक्स की गई है, ड्यूरेशन फिक्स की गई है तो फिर हमने इवेंट को नहीं देखना, ड्यूरेशन या इवेंट में से कोई एक चीज़ फिक्स की जाती है।
सर ड्यूरेशन फिक्स
अगर दोनों कर दे तो फिर which ever is earlier वाला रूल लगता है, ठीक है, दोनों में से एक, और जो चीज़ आपने फिक्स कर दी फिर उसी को देखेंगे। अगर फिक्स किया कि प्रोजेक्ट बनाने के लिए कंपनी बनाई जा रही है तो प्रोजेक्ट अब दो साल चले या बीस साल चले, जब तक प्रोजेक्ट चल रहा है कंपनी एग्जिस्ट कर रही है, और जब प्रोजेक्ट खत्म हुआ तो कंपनी क्या होगा, ऑटोमेटिकली वाइंड अप नहीं होगी, ऑटोमेटिकली थोड़ी होगी, क्या करना पड़ेगा? और जब तक रेजोल्यूशन पास नहीं करते कंपनी वाइंड अप नहीं होगी, जब तक रेजोल्यूशन पास नहीं करते कंपनी वाइंड अप नहीं होगी।
ओके।
इसमें कोई प्रॉब्लम? चलिए आगे, conversion of winding up, conversion of mode of winding up, एक मोड से दूसरे मोड में कन्वर्जन हो सकती है। अब आपने ध्यान से देखना है कि किस मोड से किसमें कन्वर्जन की बात कर रहा है। कह रहा है if a company is being wound up voluntary or subject to supervision of court, entitled person can file a petition to court for winding up by court. इसमें भी इंटाइटल्ड पर्सन आ गया, ठीक है। अब इंटाइटल्ड पर्सन ये वही वाले भी हो सकते हैं जो किस लर्निंग ऑब्जेक्टिव में पढ़े थे, टू में क्या थ्री में, वो डब्बे में जो लिस्ट पड़ी थी टू थ्री में। इसका मतलब ये हुआ अगर कंपनी की वॉलंटरी वाइंडिंग अप हो रही है और इंटाइटल्ड पर्सन उसे चाहते हैं कि सब्जेक्ट टू सुपरविजन में कन्वर्ट हो, वो भी कोर्ट को एप्लीकेशन दे सकते हैं। ये लर्निंग ऑब्जेक्टिव एट में पढ़ा हमने। और अगर वॉलंटरी वाइंडिंग अप हो रही है और इंटाइटल्ड पर्सन चाहते हैं कि वाइंडिंग अप बाय कोर्ट हो, सुपर सब्जेक्ट टू सुपरविजन नहीं, बाय कोर्ट करे ही कोर्ट, तो भी इंटाइटल्ड पर्सन अप्लाई कर सकते हैं। यानी voluntary winding up subject to supervision में भी कन्वर्ट हो सकती है, बाय कोर्ट में भी कन्वर्ट हो। ये समझ आई बात? आई आगे देख। Court shall make winding up order on such petition only if it is satisfied that existing winding up mode cannot be continued with due regard to interest of creditors, contributors or to public. यानी यूं देखे सिर्फ डाउन ग्रेड से अपग्रेड की तरफ गया है वो, अपग्रेड से डाउन ग्रेड की तरफ नहीं गया। उसने कहा वॉलंटरी को सब्जेक्ट टू सुपरविजन में कर सकते हैं, वॉलंटरी को बाय कोर्ट कर सकते हैं, सब्जेक्ट टू सुपरविजन को बाय कोर्ट कर सकते हैं, लेकिन कोर्ट को उस वो कोई रास्ता नहीं दिखाया उसने, ठीक है। और कोर्ट ये ऑर्डर करते हुए किसको सामने रखेगा, किसको सामने रखेगा? Interest of creditor, contributors and public interest को किसको सामने रखेगा?
Interest of creditors.
Creditors को। पिछली क्लास में मेरा कप रह गया था, इसलिए सबसे पहले अब मैं कप शाबाश, जज़ाकल्लाह।
जी सर जी यस सर।
सर जी सर जी आपकी मोहब्बत में कभी ऐसा हुआ है कि
नहीं हुआ ऐसा कभी, कुछ भी नहीं हुआ।
आज हो गया फिर।
आज क्या
सर सीए इंटर वाला बच्चा जो आर्टिकल कर रहा है वो भी आपकी सीला की क्लास में नहीं आया।
सी इंटर का बच्चा जो आर्टिकल कर रहा है वो भी सीला की क्लास लेने आया, वो पिछली क्लास में भी बैठा था।
यस सर, अपनी मोहब्बत में।
यस सर।
नहीं नहीं चले आगे चलते हैं आगे। भाई कन्वर्जन वाली बात समझ आ गई? इसके साथ ही हमारा कंप्लीट सारे डिस्कशन भी कर लिए, रिपोर्ट बाय ऑफिशियल लिक्विडेटर भी, अदर मोड्स ऑफ फाइंडिंग का भी पढ़ लिए और conversion of modes of finding का भी कर लिए। क्लियर जी? बाकी कुछ रह तो नहीं गया? अच्छा अब मुझे ये बताइए कि क्या पूरे कोर्स में चलते हुए किसी चैप्टर में बाज़ औक़ात ऐसे होता है ना, कोई ज़रा हट के चीज़ आती है तो बाज़ औक़ात टीचर उसे कहता है पेंडिंग कर लें, तो कोई चीज़ पेंडिंग तो नहीं मैंने करवाई थी?
यस।
पक्का? आज आपने घर जाके काम करना है, एक दफ़ा जल्दी जल्दी ना सारे पेजेस देखने हैं, मैं भी चेक करूँगा, कोशिश करूँगा, आपने भी करना है, क्रॉस चेक हो जाएगा कि कहीं कोई एक भी कंसेप्ट तो ऐसा नहीं है जो रह गया हो, ठीक है। और ख़ास तौर पे जो स्टूडेंट्स आई कैप के बुक कंसल्ट कर रहे हैं वो आई कैप की बुक से देख लें कि कहीं कोई एक, देखें याद नहीं हो, हो, हुआ भी वो अलहदा बात है, मैंने पढ़ाया नहीं, ये चेक करना है आपने, ये चेक नहीं करना कि आपको याद नहीं रहा या आपको समझ नहीं आया, वो बाद में देखेंगे, वो रिवीजन क्लास में देखेंगे।
यस।
अभी तो पहले मैं अपनी जिम्मेदारी को इंश्योर करना चाह रहा हूँ कि क्या सिलेबस में एक एक चीज़ मैंने पढ़ा दी कि नहीं। तो आपने क्या करना है, आज घर जाके चेक करना है किताब से, हमारी वाली किताब से या आई कैप की बुक से, एक एक घर जाके भाई अभी ना करें, घर जाके तसल्ली से कीजिएगा, ठीक है, कि कहीं पे कोई एक कंसेप्ट भी रह गया हो आपने बताना है ताकि हम इसको, आ, ये नेक्स्ट वीक में ही इसको कंप्लीट कर लें।
रिविजन क्लासेस
क्लियर जी? रिवीजन क्लासेस कब तक चलेंगी?
कब से स्टार्ट?
कब से? मंडे से स्टार्ट। आज आप लेक्चर प्लान दिया, मिला आपको लेक्चर प्लान? नहीं मिला,
एक और
चले कोई नहीं, मैं व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दूंगा, तो आप उसमें देखेंगे, उसमें रिवीजन का काम भी है आज। रिवीजन का कल, कल संडे है ना, कल संडे है तो आप रिवीजन कर सकते हैं यहाँ पे। अब तो हम one by one M C Qs volume two और पास्ट पेपर्स की प्रैक्टिस के जरिए रिवीजन करेंगे। आपने ये लाजमी करना, देखिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। आपने क्लासेस दूसरे सब्जेक्ट की अकाउंटिंग वगैरह की क्लास लेने के लिए आना तो है ही, साथ साथ ये काम भी करते रहेंगे इंशाल्लाह। साथ साथ आपका इस एक हफ्ते के अंदर भी पूरा सारे चैप्टर्स रिवाइज हो जाएंगे। थोड़ा सा सिर्फ आपने एक से डेढ़ घंटा डेली, डेढ़ घंटे से ज़्यादा नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप डेली ये डेढ़ घंटा दे देना अगले एक हफ्ते में, इंशाल्लाह आपका एक हफ्ते में पूरा सिलेबस रिवाइज हो जाएगा। और इसका फ़ायदा आपको आह-, इस वक्त बर्डन फील हो रहा है, लेकिन इसका फ़ायदा आपको आखिरी महीने में होगा, क्योंकि आखिरी महीने में नया कंसेप्ट थ्योरी का याद नहीं होता, पुरानी रिवीजन हो जाती है, नया कंसेप्ट आखिरी महीने में कम से कम मेरे, मेरे साथ ऐसा था, नहीं होता, क्योंकि प्रेशर होता है ज़्यादा और याद करने समझने के लिए ना theoretical concept peace of mind चाहिए होता है। आखिरी महीने में पीस ऑफ माइंड नहीं होता स्टूडेंट के पास। तो इसीलिए आपने क्या करना है, ये साथ डेली रिवीजन का काम करते जाना है। आज हमारा ऑफिशियली सिलेबस कंप्लीट हो गया है, ठीक है। मंडे से हमारी रिवीजन क्लासेस स्टार्ट होगी। या एक चीज़ रह गई इस चैप्टर के एमसीक्यूज। तो चलें, अभी टाइम भी है, मौसम भी अच्छा है, चाय का कप भी है, घर से नहीं, इधर ही, इधर ही घर से करके आएँगे।
सर हम घर से करके आएँगे फिर डिस्टर्ब
इतना आपके पास सात मिनट का टाइम है। हाँ जी, ऑनलाइन वाले स्टूडेंट्स आप भी हाँ, हाँ, चाय का ऑर्डर कर दें घर वालों को, और इस चैप्टर के चैप्टर ट्वेल्व के एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना शुरू कर दें।
चाय
शाबाश, अभी से जी पॉज कीजिएगा थोड़ी देर।
तो ये वाला बता दे कन्वर्जन इन वाइंडिंग अप।
चलें जी, जी अब हम एमसीक्यूज को प्रैक्टिस करते हैं। Chapter winding up of a company में be voluntary, voluntary subject to supervision और कंपलसरी, या any of the above, any of the above, ठीक है, डी ऑप्शन का। और हर एक की सर्कमस्टेंसेस याद है आपको, किस केस में सबसे ज्यादा सर्कमस्टेंसेस हैं वाइंडिंग अप बाय कोर्ट, और किसमें सबसे कम है
सुपरविजन
सब्जेक्ट टू सुपरविजन के वॉलंटरी वाइंडिंग अप। हाँ जी, सब्जेक्ट सब, सब सुपर उसमें एक ही है कि वो पिटीशन कर दें, हाँ, वरना जो वॉलंटरी वाइंडिंग अप है इसमें दो है, एक ऑर्डिनरी सिंपल रेजोल्यूशन वाली, एक स्पेशल रेजोल्यूशन वाली।
सुपरविजन जो तीसरे जो तीसरे नंबर पे पढ़ा तीसरे नंबर पे पढ़ा।
तो इसमें correct option D. Second, a company may be wound up by the court if the company has made a default in filing with registrar its financial statements and annual return for immediately preceding two consecutive financial year.
No sir ये नहीं है।
लग रहा है कि ठीक कह रहा है, लेकिन एक लफ्ज की वजह से प्रॉब्लम है।
एंड की वजह से सर।
एंड एंड दोनों नहीं, एक भी अगर सबमिट ना करवाई ना दो कंसेक्यूटिव सालों की वजह से, तो वाइंडिंग अप बाय कोर्ट हो सकती है। इसलिए एंड नहीं वाली स्टेटमेंट नहीं, आर वाली बी स्टेटमेंट करेक्ट है, बी स्टेटमेंट करेक्ट है। और फिर financial for three years, three years नहीं, टू इयर्स का कंसेप्ट है। तो उसमें करेक्ट ऑप्शन हमारी क्या हुई टू में B. Third, the promotion or the carrying on of any scheme or business shall not be deemed to be unlawful, shall not be deemed, not को अंडरलाइन करना है।
Not sir
जब अनलॉफुल नहीं होगी, कब अनलॉफुल नहीं होगी? The scheme involves raising unauthorized deposit from general public, including a referral marketing, multi-level marketing, pyramid Ponzi scheme, unlawful है।
है सर ये अनऑथराइज्ड
Scheme involving raising deposit from general public against issue of securities of a body corporate to the public after due approval of prospectus. हाँ, prospectus approve करके जब पब्लिक से पैसे नहीं ले, वो इलीगल नहीं है, वो ठीक है। तो यही ढूंढना था, बी को करेक्ट कर लें। लेकिन लर्निंग के लिए सी और डी भी पढ़ते हैं कि वो क्यों गलत है। Uh, C, a scheme whereby in return for a deposit of sum of money in cash or by means of coupons any right or benefit determined by chance, by chance is assured or promised.
Unlawful.
Unlawful by chance, ये तो वो वेजरिंग एग्रीमेंट की तरफ चली जाती है ना बात। A scheme or any other business activity notified by commission to be against public policy or moral hazard. Commission ने कह दिया तो वो तो अनलॉफुल है ही है जी। सी में हाँ प्रॉमिस भी लिखा तो बाय चांस है ना, बाय चांस का मतलब क्या, टास्क करते हैं, हेड है मैं तुम्हें पैसे दूंगा, टेल है तुम मुझे पैसे देना, ये बाय चांस ही है। जो प्रॉफिट होता है ना जेन्युइन, वो बाय स्किल होता है, बाय चांस नहीं। In which of the following situations a company shall be deemed to be unable to pay its debts? Unable to pay its debts याद है, एक लाख और कितने दिन?
यस। तीस दिन।
तीस दिन।
तीस दिन। If a creditor of rupees 5 million duly a, a demand requiring the company to pay the sum so due and the company has for 21 days neglected to pay, 5 million एक लाख से ज्यादा है, ये ठीक है, ये क्वालिफाई करता है, 21 डेज क्वालिफाई नहीं करता, नहीं ये अनएबल टू पे डेट नहीं है, 9 दिन और इंतजार करना पड़ेगा। B, if a creditor of rupees 5 million duly made demand requiring the company to pay the sum due as the company has for 30 days they are neglected to pay, ये ठीक है, एक लाख, लेकिन उधर तो एक लाख था, एक लाख और मोर था, एग्जैक्टली एक लाख थोड़ी था, एक लाख और मोर, तो ये 5 मिलियन है, ये क्वालिफाई करता है अमाउंट को भी और डेज को भी, 30 डेज हो गए, तो इसमें करेक्ट ऑप्शन क्या हुई हमारी?
सर वो एक लाख से अबव ही है सर।
बी, शाबाश। 5 नहीं नहीं ये क्वेश्चन एक लाख की वजह से, क्यों 5 मिलियन एक लाख से ज्यादा होता है।
आई के
5, in which of the following situation a contributor shall be entitled to present a petition for winding up a public company? Number of member reduced below 3 कर सकता है अगर पब्लिक कंपनी है तो। और shares in respect of which his contributory have devolved on him through death of share, बिल्कुल ये भी कर सकता है, इसमें उसे 180 डेज वाला जिक्र नहीं किया, चल वो इरेलीवेंट हो जाएगा। लेकिन क्या जिसने शेयर्स खुद ना खरीदे हो, डिवॉल्व हुए हो, वो कर सकता है एप्लीकेशन? बिल्कुल वो भी अप्लाई कर सकता है।
वन, वन एटी डेज कंपलसरी है कि नहीं सर? ये
180 डेज कंपलसरी है, लेकिन यहाँ पे चूंकि उसने जिक्र नहीं किया ना, इसलिए हम उस तरफ बात नहीं लेके जाएंगे।
बुक में
यहाँ पे उसका, उसका, उसका कहना है कि जिसको, जिसने शेयर्स खरीदे नहीं है उसको विरासत में मिले हैं, वो पिटीशन फाइल कर सकता है कि नहीं? वो भी कर सकता है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन हुई बोथ 1 एंड 2, डी ऑप्शन। कौन सी ऑप्शन करेक्ट है? डी।
Six, commission shall be entitled to present a petition for the winding up of company without any investigation into affairs of the company. Without investigation भी वाइंडिंग अप के लिए पिटीशन फाइल कर सकता है कमीशन, बगैर इन्वेस्टिगेशन के भी।
Yes sir.
हमने तो बड़ा सा इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए।
Sir exception है।
उसके नीचे एक्सेप्शन भी थी। क्या एक्सेप्शन थी?
सर लाइसेंस वो रिवोक हो जाए।
लाइसेंस, सोल बिजनेस उसका लाइसेंस हो जो कि रिवोक हो जाए।
कैंसिल हो जाए। कैंसिल
तो अब if the company is carrying on a business not authorised by memorandum, नहीं, इसमें पिटीशन फाइल कर सकता है लेकिन इन्वेस्टिगेशन जरूरी है। Sole business of the company licence activity, licence is revoked, हाँ इसमें नहीं जरूरी। बी ऑप्शन करेक्ट है। और if the business of company is being conducted in manner oppressive to any of its member और पर्सन कंसर्न फॉर्म, ये इसमें भी इन्वेस्टिगेशन जरूरी है। और guilty of management, guilty of fraud, misfeasance, other misconduct, उसमें भी इन्वेस्टिगेशन जरूरी। सिर्फ किसमें इन्वेस्टिगेशन जरूरी नहीं?
लाइसेंस हो और वो कैंसिल हो जाए।
Licence, B option. Seven, winding up of company by the court shall be deemed to commence, ये तो
Time of presentation of the
at time of winding up order, ये at time of appointment of provisional manager, After period of 7 days, नहीं कब?
no sir. No sir. At time of presentation of petition.
Presenting the petition for winding up. Articles of Association of PQR Limited state that the company should be dissolved after completion of a metro transportation project and handing it over to relevant authorities. Project has recently been completed, became operational and relevant authorities have taken conduct of it, control of it and issued certificate in this regard. यानी प्रोजेक्ट पूरा हो गया। ये वो पार्टनरशिप, पर्टिकुलर पार्टनरशिप वाली मिसाल कि एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए कंपनी बनी और प्रोजेक्ट पूरा हो गया। In order to effective voluntary winding up of PQR Limited, board of director need to pass resolution. ऐसे ही है? नहीं, ordinary resolution in general meeting is required या स्पेशल?
Ordinary sir. Required ordinary या स्पेशल भी हो सकता है।
ऑर्डिनरी, स्पेशल भी है, लेकिन रिक्वायर्ड कौन सी है? ऑर्डिनरी। तो बी ऑप्शन करेक्ट है। कमीशन के अप्रूवल की जरूरत तो नहीं है।
No sir.
9, which of the following statement is correct in relation to appointment of official liquidator? A person shall not be appointed as provisional manager official liquidator of more than 5 companies at one point. गलत है, 3 companies. B, for the purpose of winding up company by court, commission shall maintain a panel of persons from whom the court shall appoint a provisional manager official liquidator of company. Order to yes, commission panel. हाँ, इसकी एक्सेप्शन है लेकिन इतनी स्टेटमेंट करेक्ट है। एक्सेप्शन याद है ना, 60% creditor, 60% paid up capital due or more issued, issued. Where a provisional manager is appointed by court, he shall always have the same power. No, no. Liquidator से उसकी प्रोविजनल मैनेजर की पावर कम भी हो सकती है, कोर्ट रिस्ट्रिक्ट कर सकता है, पढ़ा था ना। An official liquidator may resign or quit his office before conclusion. ना, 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 सोचे भी ना, सोचे भी ना। पर्सनल डिसेबिलिटी के केस में सिर्फ करवा सकता है।
ठीक, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हुई? बी।
अल्फा भी तो ठीक है। Shall not be appointed, sir.
अल्फा कैसे ठीक है? हाँ, शैल नॉट, तो फाइव कंपनीज की लिमिट बता रहा है ना, लिमिट तो ये हाँ फाइव की वजह से ही, बाकी ठीक है, फाइव की जगह थ्री होता तो फिर ठीक होता ही।
मतलब sir, more than five.
बी ऑप्शन करेक्ट। आखिरी ten, a provisional manager was appointed on 24 October 2021 and winding up order was issued by court on 3 January 2022। Relevant date कौन सी है? वाइंडिंग अप ऑर्डर वाली या अपॉइंटमेंट ऑफ प्रोविजनल मैनेजर वाली? पक्का प्रोविजनल मैनेजर को अपॉइंट किया हो तो वो डेट रेलिवेंट होती है, अगर प्रोविजनल मैनेजर को अपॉइंट नहीं किया फिर वाइंडिंग अप ऑर्डर की डेट। तो इसको अंडरलाइन करें 24 अक्टूबर, इसका मतलब है इससे एक साल पहले तक पूछताछ कर सकता है ऑफिसर से, यानी 24 अक्टूबर 2020 तक। उससे पुराने वाले ऑफिसर से नहीं पूछ, एक साल तक का टाइम पीरियड था ना।
Yes, sir.
लिक्विडेटर के पास क्या पास्ट एम्प्लॉइज को इन्वेस्टिगेट करने का हक है?
Yes, sir.
कितने अरसे तक जो एम्प्लॉय रहा पिछले एक साल में?
पिछले
अब आपने फैसला करना है कौन कौन है। फिर from whom the he can not require the statement of affairs in prescribed form. General manager operation whose last day of employment within the company was 26 दिसंबर, इससे कर सकता है, हमने कौन सा कैन नॉट वाला ढूंढना है। तो ये 26 दिसंबर हमारे साथ है, 24 अक्टूबर 2020 तक का है, तो ये साल के अंदर आता है, पिछले एक साल में।
Yes, sir.
Chief operating officer whose last day of employment since the company was 12 जनवरी 2021, ये भी पिछले एक साल में आता है।
ये भी साल के अंदर।
Senior manager whose last day of employment with the company 18 फरवरी 2021, और chief financial officer whose last day of employment with the company was 30 सितंबर 2020, ये नहीं आता क्योंकि 24 अक्टूबर 2020 तक आता है, उससे पहले अगर कोई छोड़ गया है इन्वेस्टिगेशन, तो C F D option correct होगी, इसमें इन्वेस्टिगेशन क्लियर जी।
ये साल से ऊपर।
चलिए अच्छा, आप देख लें, मेरे लिए बड़ा अपने लिए सुकून की बात है कि मैं आज आपसे कहूँ आज आप फारिग हैं, कल से क्लास ना हो, इस टाइम में मैं रिलैक्स किया करूँगा। लेकिन अगर मैं नहीं कर रहा क्लास तो कोई, हाँ तो आपने भी थोड़ा कष्ट उठाना है, ठीक है, ताकि मिलजुल के कुछ अच्छी बेहतर तैयारी हो सके।
Okay sir.
इंशाअल्लाह।
फीस दी है ना आपने, अच्छी खासी फीस दी है ना, तो बेनिफिट भी अच्छा खासा होना चाहिए। हाँ, तो फिर आपने रिवीजन क्लासेस, ठीक है, बचन सौगंध, बस ठीक है, आई शपथ, अगले, अगले वीक में आएंगे, शाबाश शाबाश।
यस या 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 वल्ला वल्ला हबीबी।
आज का लेक्चर यहाँ ख़त्म करते हैं हम, अल्लाह हाफिज़।